हाय दोस्तों, मैं मंगला प्रसाद निषाद आपका हमारे YouTube channel M P N online study पर स्वागत है। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे electrician theory 2nd year के बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हर बार एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। जैसे जितने भी एग्जाम हुए दोस्तों, सभी एग्जाम में ये क्वेश्चन जो है पूछे जा रहे हैं और सभी एग्जाम का मैंने मॉडल जो है पेपर देखा, सभी पेपरों में जो है दोस्तों ये दस क्वेश्चन कंपलसरी है आ रहे हैं। दस क्वेश्चन में तो आप यकीन मान के जाइए कि छः से सात क्वेश्चन जरूर से ज़रूर आ जाएंगे। तो इस वीडियो को ज़रूर देखना लास्ट तक दोस्तों। और दोस्तों अगर आपकी तैयारी अच्छी तरीके से ना हुई तो model paper दोस्तों हम उपलब्ध करा दी हैं, आप प्लेलिस्ट से जाकर वहां से देख सकते हैं। सभी model paper सात सौ क्वेश्चन है दोस्तों। अगर आप इस सात सौ क्वेश्चन को तैयार करके जाते हैं तो यकीनन मानिए आप निन्यानवे परसेंट जो है इसी से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। अगर आप इतने तैयार करके जाते हैं तो आप यकीन मानिए आपको कोई जो है फेल नहीं कर सकता या बैक नहीं आएगी। तो दोस्तों अतिरिक्त के रूप में इसे जरूर पढ़ के जाना। प्लेलिस्ट में जाके वहाँ पे electrician theory 2nd year का ऑप्शन है, वहाँ से आप सभी सब्जेक्ट के model paper को आप देख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों आपका, डायोड का अग्र बायस प्रतिरोध होता है। जी हाँ, डायोड का जो अग्र बायस प्रतिरोध होता है वह कितना होता है? ऑप्शन ए है शून्य, बी है निम्न, सी है उच्च और डी है अनंत। तो राइट आंसर होगा दोस्तों आपका ऑप्शन बी निम्न होता है। तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे साथियों आपको कितने क्वेश्चन के आंसर जो है पता थे। अगला क्वेश्चन है साथियों, एक अर्धचालक की प्रतिरोधकता निर्भर करती है। जो एक अर्धचालक की प्रतिरोधकता होती है वह किस पर निर्भर करती है? अर्धचालक के आकार पर या परिमाण के प्रकार पर या लंबाई पर या आकार व परिमाण के प्रकार पर। तो राइट आंसर कौन सा होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा बी होगा। एक अर्धचालक की प्रतिरोधकता जो है वह परिमाण के प्रकार पर निर्भर करती है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है, यदि चालन बैंड तथा संयोजकता बैंड के बीच की दूरी एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट हो तो यह संयोजन किस प्रकार का होगा? ऑप्शन ए है धातु, बी है कुचालक, सी है चालक और डी है अर्धचालक। तो राइट आंसर होगा दोस्तों आपका ऑप्शन डी, वह संयोजन जो है अर्धचालक होगा। तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे दोस्तों आपको कितने क्वेश्चन के आंसर पता थे, और आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, अपने दोस्तों के पास शेयर कर दें क्योंकि ये क्वेश्चन सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन है, सी आर ओ में किसी भी वेव फॉर्म का ऊर्ध्वाधर आयाम इंगित करता है। एन सी बी टी दो हज़ार पंद्रह में पूछा जा चुका है। ऑप्शन ए है R M S value, B है औसत वैल्यू, सी है तत्कालिक वैल्यू और ऑप्शन डी है पीक टू पीक वैल्यू। तो राइट आंसर जो होगा दोस्तों वह आपका इसमें से होगा, कौन सा होगा दोस्तों? Option D peak to peak value right answer होगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच है साथियों, सामान्य रूप से प्रयुक्त आवर प्रवर्धक परिपथ है। जी हाँ, सामान्य रूप से इसमें से कौन सा है जो कि प्रवर्धक परिपथ है? ऑप्शन है कामन आधार, बी है कामन संग्राहक, सी है कामन उत्सर्जक और ऑप्शन डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो राइट आंसर होगा दोस्तों आपका ऑप्शन सी कामन उत्सर्जक।
चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एक एम एच जेड एक आवृत्ति उत्पन्न करने के लिए योग्य दोलित्र है। जहाँ कौन सी योग्य दोलित्र है? ऑप्शन ए है कालपिट दोलित्र, बी है क्रिस्टल दोलित्र, सी है हार्टले दोलित्र और ऑप्शन डी है ड्यूंट आधार दोलित्र। तो राइट आंसर होगा दोस्तों आपका ऑप्शन ए कालपिट दोलित्र जो है आपका राइट आंसर होगा। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं साथियों। अगला क्वेश्चन है आपका यूजेटी को डॉट डॉट भी कहते हैं। जी हाँ, यूजेटी को और हम किस नाम से जानते हैं? यह क्वेश्चन 2017 में पूछा गया है। ऑप्शन ए है करंट नियंत्रित डिवाइस, बी है वोल्टेज नियंत्रित डिवाइस, सी है रिलैक्सेशन ऑसिलेटर और ऑप्शन डी है वोल्टेज रेगुलेटर। तो राइट आंसर जो होगा दोस्तों वह कौन सा होगा इसमें से? रिलैक्सेशन ऑसिलेटर आपका इसमें से राइट आंसर होगा। और आप वीडियो पर लास्ट तक जरूर बने रहे, अपने दोस्तों के पास शेयर करना मत भूलिएगा दोस्तों, सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। अगला क्वेश्चन है, एक परिपथ ब्रेकर एक होता है। जी हाँ, एक परिपथ ब्रेकर जो होता है वह क्या होता है? ऑप्शन ए फ्यूज होता है, बी है स्विच होता है, सी है निवर्तनीय सुरक्षा डिवाइस होती है और ऑप्शन डी है प्रतिरोधक होता है। और यह क्वेश्चन 2017 में पूछा भी जा चुका है। तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन सी निवर्तनीय सुरक्षा डिवाइस होता है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 9 पे बात करते हैं। किस प्रकार का यंत्र एकीकृत साधन प्रकार के अंतर्गत आता है? यह क्वेश्चन 2016 में पूछा जा चुका है। ऑप्शन ए एनर्जी मीटर, बी है वाल्ट मीटर, सी है एमीटर और ऑप्शन डी है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। तो किस प्रकार का यंत्र दोस्तों एकीकृत साधन के अंतर्गत आता है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए एनर्जी मीटर जो है आता है। यह क्वेश्चन 2016 में पूछा भी गया है। तो अगला क्वेश्चन है, सेमीकंडक्टर पदार्थ के सबसे बाहरी कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? जी हाँ, जो सेमीकंडक्टर पदार्थ होते हैं उसके बाहरी कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? यह क्वेश्चन 2015 में पूछा गया है। ऑप्शन ए है 5, बी है 4, सी है 3, ऑप्शन डी है 1। तो सेमीकंडक्टर के सबसे बाहरी कक्ष में जो है इलेक्ट्रॉनों की जो संख्या होती है साथियों वह 4 होती है, अर्थात 4 होती है। तो कैसा लगा आपको हमारा वीडियो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर आप दोस्तों तैयारी नहीं कर पाए हो तो भी दोस्तों आप जाकर प्लेलिस्ट से वहां से आप अपने मॉडल पेपर को देख सकते हैं सभी सब्जेक्ट को अच्छे नंबर पाने के लिए। तो वीडियो पर लास्ट तक बने रहने के लिए दोस्तों धन्यवाद।